Hey guys, good morning, welcome back my YouTube channel VR blog. तो जी आज हमें नाको में, आपने मेरा पिछला एपिसोड देखा होगा तो पता होगा नाको में रुका था। तो जी अब निकल रहे हैं यहाँ से रामपुर होते हुए शिमला पहुँचते हैं, शिमला से फिर दिल्ली निकलना है। तो फिर चलते हैं, निकलते हैं गाइस। व्यू तो अच्छा है पर रूम ऐसे ही है, काम चलाओ। चलो फिर निकलते हैं गाइस यहाँ से, मिलते हैं आपको रोड पे बाहर।
तो जी अब खुला है जाम, वो भी धीरे धीरे रेंग रहे हैं हल्का फुल्का। अब खुल तो गया है, अब आगे पता चलेगा क्या दिक्कत हुई थी जिससे जाम लगा था। अगर कोई लैंडस्लाइड वगैरह हुई होगी तो दिख जाएगी, ऐसे ही लगा होगा तो वो नहीं पता चल सकता। वो भी धीरे धीरे चल रहे हैं, कोई खुला क्लियर नहीं खुला है। अब लग रहा है खुल गया है प्रॉपर। यहाँ हमें 1.5 घंटा हो गया गाइस, ये मान लो आप 1:30 बजे से 2 बजे से यहाँ खड़े हैं। अब 3 से ऊपर टाइम हो गया, 3:10 हो गए, अब जाके खुला है। पता नहीं ये रोड बन रहा है इस चक्कर में लगा था, पता नहीं क्या, शायद ये रोड का काम चल रहा है, कंस्ट्रक्शन, उसी की वजह से ये दिक्कत हुई है। रामपुर 23 51 हागो 120 चंडीगढ़,
273।
बस हो गया काम। साला जाम ने ऐसी तैसी मार दी, 1 घंटा ख़राब कर दिया। अभी तक हम यहीं पड़े हैं। चलो कोई नहीं, जाम है अपना दिल्ली का गंदा लगता है, यहाँ तो वादियों में जाम में फंस जाए ना, वो भी एडवेंचर ही है अपना। उतर के व्यू को एंजॉय करो, है कि नहीं रहना, मज़ा आता है जितना टाइम दे पाओ इन वादियों को, वही है।
दिल्ली में तो जाम में गर्मी में मर जाओ, हो जाओ।
<laughs> तो लोहरी डैम पे खड़े हुए हैं, देख लो क्या हालत है। तो जी किन्नर कैलाश वैली व्यू आप देखिए, अभी हम किन्नर में हैं गाइस, और ये किन्नर कैलाश वैली का व्यू है। ये इस साइड है, ये किन्नर कैलाश वैली व्यू। अभी हम ना ही शिमला पहुँचे हैं, ना ही नारकंडा पहुँचे हैं, ना ही कुफरी पहुँचे हैं, सब अभी दूर है। और टाइम हो गया है, 5 बज गए हैं गाइस। तो जी नारकंडा अभी तो यहाँ से 13 किलोमीटर दिखा रहे हैं, और सन भी सामने ही पड़ रहा है, ये देखो। और टाइम हो गया है 6 बज गए, और नारकंडा भी 13 किलोमीटर है गाइस, यहाँ तक पहुँचे हैं अभी।
चढ़ाई ज़्यादा खड़ी है। ये एप्पल के पेड़ हैं, ये पता नहीं क्या ढक के रखते हैं यहाँ पे। एप्पल की खेती होती है। ये देखो सामने आप देख रहे हो ना, ये ढक देते हैं। तो जी नारकंडा में रुके हुए हैं अभी, यहाँ से 2 किलोमीटर रह गया है। और यहाँ पे वैली दिख रही है बहुत ही सुंदर, तो मैंने कहा दिखा दूँ आपको। ये देखो, देख रहे हो कितनी सुंदर है। और ये देखो सामने यहाँ पे बिल्कुल काले बादल बादल छा गए वैली के ऊपर ही। ये देखो वो कितनी सुंदर वैली है। और एप्पल के जो मैं बता रहा था वो देखो सामने, यहाँ पे भी देखो ये जाली सी लगा रखी है, ऊपर से ढक देते हैं, ये पता नहीं स्नो की वजह से ढकते हैं। ये सारे एप्पल के पेड़ है, वो देखो वहाँ से प्रॉपर पूरा ऊपर है एप्पल का पूरा बगान। जगह जगह एप्पल के पेड़ हैं यहाँ गाइस। रोड पे भी आप यहाँ विजिट करोगे ना तो रोडों पे नजर आएंगे एप्पल के पेड़। और एप्पल और बब्बू गोसे काफ़ी सारे हैं। चलो फिर निकलते हैं। शिमला 50 रह गया यहाँ से। और देखो सेब के बगान देखो आप कितने सारे हैं। वो हल्की हल्की विंड पे बूंदें भी गिर रही हैं पानी की। देखो कितने सारे सेब के बगान हैं, भरे पड़े हैं। और इतना ठंडा मौसम है, मस्त एकदम, एकदम चिल्ड वाला। अभी नारकंडा में रुके हुए हैं हम, नारकंडा पहुंच गए हैं। तो कुछ थोड़े बहुत फल लिए हमने, ये देखो दिखाऊंगा आपको। ये चेरी ली है, काफ़ी अच्छी लग रही थी देखने में। और सेब लिए थे कुछ, 2 बॉक्स ये पड़े हैं, कपड़े वपड़े पड़े हैं, थोड़ा इग्नोर करना। और ये लिया चेरी। अब बाकी नीचे से हम होके आए हैं ना काफ़ी दूर से। ठंडा तो काजा वगैरह में, उधर स्पीति वगैरह में और चंताल लेक में काफ़ी था। उधर से आगे आते आते गर्मी सी हो रही थी। चलो फिर निकलते हैं फिर यहाँ से। शिमला में एंटर हो रहे हैं, 4 से 5 किलोमीटर रह गया। और देखो आप बादल देखो कितने हैं, ये कोहरा कट रहा है शिमला के अंदर, देख रहे हो बहुत ज़्यादा है। कैमरे में अच्छे से कैप्चर हो रहा, पता नहीं क्या है, लग रहा है जैसे मिट्टी है, मिट्टी नहीं है ये बादल है, क्योंकि रोड एकदम स्मूथ है यहाँ, कोई कंट्रैक्शन थोड़ी ना। ये सारे देखो बादल है, देखो कितने ज़्यादा कोहरा सा है। ऐसा कोहरा कहीं नहीं मिला, यहाँ आके मिल गया शिमला में।
देख रहे हो गाइस, ये शिमला में इतना जाम होता है साला, दिल्ली बनी गया। और जगमगाहट देखो शिमला की,
होटल्स कितने सुंदर लग रहे हैं, लाइट्स कितनी अच्छी लग रही है जलती हुई।
8 बज गए यहीं पे, अभी तक शिमला से नहीं निकल पाए, हर जगह जाम। तो जी जीरकपुर कोई गांव है चंडीगढ़ से आगे, वहाँ रुके हुए हैं। और टाइम हो गया है 12 बज गए हैं, 12:04। और ये ढाबा है सामने, ये यहाँ से खाना पैक करा रहे हैं, क्योंकि बिठा के तो खाना यहाँ खिलाना अलाउ नहीं है, ऐसी बंद करा है, सिर्फ पैकिंग होगी। तो भाई यहाँ से पैक कराया है खाना, अब गाड़ी में ही खाएंगे और फिर यहाँ से निकलेंगे। 12 बज गए हैं। खाना वगैरह आ गया है, निकालो।
अरे अरे गिर जाएगा गिर जाएगा।
नब्बे हाईवे पे बैठ के खाना खा रहे हैं रात के 12 बजे, ऑन रोड, गाड़ी के अंदर। क्या करें, गाड़ी घर बन गया। शाही पनीर ऑर्डर किया था, खाना तो टेस्टी है, बहुत ही मस्त खाना है। जो ऑन रोड ढाबों पे खाना मिलेगा वो कहीं भी आपको शिमला वगैरह कहीं भी जाओ कहीं नहीं मिलेगा। जो ढाबे का टेस्ट है वो ढाबे पे ही मिलेगा। चलो जी खाना पीना हो गया और टाइम हो गया 12:30 बज गए। गाड़ी तो स्टार्ट ही थी क्योंकि भाई एसी वेसी ऑन कर रखा था, गर्मी बहुत है यहाँ। अब निकलते हैं। तो जी चल दिए, निकल गए यहाँ से। अब देखो कितना टाइम लगता है पहुँचने में दिल्ली, अपडेट करेंगे आप सबको। दिल्ली 191, 191 है भाई। टाइम हो गया है 1:13 हो गया ना, दिखाना 1:13। तो जी गाइस आ चुके हैं दिल्ली में और सुबह का टाइम हो रहा है 5:30 का। ये आज़ादपुर वाला रोड है, आज़ादपुर करनाल वाला। 5:30 बज गए हैं। तो वही सुबह सुबह मॉर्निंग में 5:30 बजे मैं पहुंचा हूँ दिल्ली, क्योंकि रोड वो ख़राब पड़ा है ना सारा, तो ये भजनपुरा की साइड से निकल के आए हैं हम, लंबा पड़ गया है भजनपुरा की साइड से। ये सिग्नेचर ब्रिज आपको दिखाई दे रहा होगा सामने, इससे होके निकलेंगे। 3 से 4 किलोमीटर बुराड़ी पड़ेगा यहाँ से, तो बुराड़ी हमारा घर है, बस वहीं पहुँच जाएंगे।
तो जी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना चैनल को, और साथ में बेल आइकन भी दबाना, और कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट वगैरह भी करना। तो चलो करते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। और ये भी देख लो आप दिल्ली का सिग्नेचर ब्रिज का। तो जी बाय बाय।